Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑल ब्रांचेस। हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक चल रहा है maxima and minima. First question इस वीडियो का, given a function f x y four x square plus six y square minus eight x minus four y plus eight, the optimum value of f x y is minimum equal to ten by three, maximum equal to ten by three, minimum equal to eight by three, maximum equal to eight by three. ठीक है, तो इस ये टू वेरिएबल फंक्शन है, तो सबसे पहले स्टेशनरी पॉइंट निकालें। Partial differentiation of function with respect to x, ये आ जाएगा eight x minus eight is equal to zero. तो इक्वल टू जीरो करके एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन, एफ वाई तो ये आ जाएगा छः दूनी बारह, twelve by minus four is equal to zero. यहाँ से वाई की वैल्यू जो आ गई वन बाई थ्री। तो हमारा जो पॉइंट आ गया वो आ गया one comma one by three. इस पॉइंट में मैक्सिमा या मिनिमा हो सकता है, या फिर हो सकता है कि हो ही ना मैक्सिमा मिनिमा, बट ऑप्शन के हिसाब से तो होगा ऑब्वियसली। ठीक है, तो हम एफ डबल डैश एक्स निकालेंगे, एफ एक्स एक्स निकालेंगे वो एट आ जाएगा, एफ वाई वाई वो आ जाएगा ट्वेल्व, और एफ एक्स वाई जो आएगा वो आएगा ज़ीरो। तो basically f x x f y y minus f x y का स्क्वायर, ये आ जाएगा twelve into eight ninety six minus zero, तो ग्रेटर देन जीरो है, तो it means maximum minima होगा। और एफ एक्स एक्स जो है वो इज इक्वल टू एट है, ग्रेटर देन जीरो है, it means यहाँ पे क्या आएगा, मिनिमा आएगा। ठीक है, मिनिमम वैल्यू आएगी और वैल्यू कितनी होगी वन और वन बाय थ्री, तो फंक्शन की वैल्यू one comma one by three. ठीक है, तो एक्स की जगह वन, फिर y square six by nine यानी कि two by three minus eight minus four into one by three, four by three plus eight. ठीक है, तो eight eight cancel, four minus two by three, चार थी बारह, बारह माइनस दो दस, दस बटा तीन, टेन बाई थ्री, ऑप्शन आ जाएगा ए। ठीक है, और इसको एक और तरीके से भी कर सकते हो कि परफेक्ट स्क्वायर बना के हम वैसे देखो इस क्वेश्चन में दिख रहा है एक्स स्क्वायर भी है एक्स भी है, तो इसको यूज करके हम परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं, एक्स प्लस माइनस समथिंग का होल स्क्वायर, वाई स्क्वायर है वाई भी है। ठीक है, तो अगर मैं इन दोनों को उठाऊं तो four x square minus eight x, तो प्लस फोर चाहिए मुझे ताकि कंप्लीट स्क्वायर बने। ठीक है, तो वो हम एट से ले लेंगे। दूसरा six y square minus four, तो सिक्स को कॉमन निकाल लेते हैं क्योंकि रूट सिक्स आएगा वो थोड़ा I think मुश्किल से लगेगा। तो y square minus four by six, two by three y. ठीक है, और प्लस फोर, ठीक है। एट को मैंने फोर प्लस फोर डिवाइड कर दिया। अब अंदर देख लेते हैं क्या हम ऐड सब्ट्रैक्ट करें। अब देखो यहाँ से लग रहा है ए स्क्वायर वाई स्क्वायर, यानी कि ए तो है वाई, ये क्या है two a b, two a तो है वाई, बी क्या हो जाएगा वन बाय थ्री, तो मतलब यहाँ पे मुझे बी स्क्वायर चाहिए, तो वन बाय नाइन ऐड किया, वन बाय नाइन सब्ट्रैक्ट किया, ये तो बन गया टू एक्स माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है। ये बनेगा six y minus one by three का होल स्क्वायर माइनस सिक्स को मैं माइनस वन बाई नाइन से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो टू बाई थ्री आ जाएगा प्लस फोर, तो बेसिकली ये बन जाएगा टू एक्स माइनस टू का whole square plus six y minus plus ten by three, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे ये भी स्क्वायर है, ये भी किसी फंक्शन का स्क्वायर है, तो ये दोनों पॉजिटिव ही आएंगे, नेगेटिव तो कभी होंगे नहीं। बट तो पूरे फंक्शन की मिनिमम वैल्यू तब आएगी जब ये दोनों मिनिमम होंगे, ये मिनिमम तब होंगे जब x is equal to one यानी कि ये जीरो हो जाए, और जब y is equal to one by three ये दोनों जीरो हो जाए, तब इसकी मिनिमम वैल्यू आएगी टेन बाई थ्री। बाकी एक्स वाई की वैल्यू पे ये भी पॉजिटिव आएगा, ये भी पॉजिटिव आएगा, तो ओवरऑल टेन बाई थ्री से ज़्यादा ही आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से डायरेक्टली भी देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है e raise to power y is equal to x raise to power one by x then y has, ठीक है। इसका पहले सिंप्लीफाई कर लो, e की पावर y है is equal to x one by x, दोनों तरफ पे नेचुरल लॉग ले लेता हूँ, ठीक है, एल एन एक्स की पावर वन बाय एक्स, तो y आगे आ जाएगा, एल एन ई वन हो जाएगा, वन बाय एक्स आगे आ गया, एल एन एक्स रह गया, तो l n x by x, actual question ये है, ठीक है। अब हमें निकालना है स्टेशनरी पॉइंट, तो y डैश, तो u by we से फॉर्मूलेस करेंगे, तो we square, we को बाहर रखा u, L N का एल एन एक्स का वन बाय एक्स हो जाएगा, माइनस एल एन एक्स को बाहर रखा, एक्स का किया वन, इक्वल टू मुझे जीरो करना है, तो ये है one minus l n x divide by x square is equal to zero, it means ये है वाई डैश, तो ये जीरो होगा, one minus l n x is equal to zero, l n x is equal to one, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई ई, तो ये मेरा आ गया स्टेशनरी पॉइंट। इस पे मैक्सिमम या मिनिमम या फिर हो सकता है कि सैडल पॉइंट हो सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए या बी उनमें से होना चाहिए। और फिर सेकंड डेरिवेटिव करेंगे तो वाई डबल डैश एक्स, तो ये आ जाएगा नीचे एक्स स्क्वायर है तो एक्स की पावर फोर, फिर एक्स स्क्वायर बाहर रखा one minus l n x का तो minus one by x minus one minus l n x बाहर रखा तो एक्स स्क्वायर का किया टू एक्स आ गया, ठीक है। ये आ जाएगा माइनस एक्स माइनस, ये हमें फाइंड करना है इसको मैं ऐसे लिख लेते हैं two x one minus l n x divided by x की पावर फोर। ये मुझे फाइंड करना है x is equal to e पे, तो minus e minus two e one minus l n e one हो गया, नीचे ई की पावर फोर, ये बेसिकली बनेगा वन, ये पूरा ज़ीरो हो गया, ठीक है, ये पूरा ज़ीरो हो गया, माइनस वन बाई ई की पावर थ्री, जो कि है less than zero, it means यहाँ पे क्या आएगा, मैक्सिमा, ठीक है। और ये हम वैसे स्लोप से भी देख सकते हैं, देखो ये ई है, अब जो मुझे वाई डैश देखना ना, वाई डैश किसके इक्वल है, one minus l n x divide by x square. जब x की वैल्यू एल एन एक्स जो है ई पे वन होता है, ठीक है, वन माइनस वन जीरो, ठीक है, इस पे तो स्लोप जीरो है, बट जब एल एन एक्स की वैल्यू ई से कम होगी तो एल एन एक्स जो है वन से छोटा आएगा, it means, एक मिनट, हाँ, एक्स की वैल्यू अगर ई से कम हुई तो एल एन एक्स नेगेटिव आएगा, और नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो यहाँ पे स्लोप आएगी पॉजिटिव। और जब x की वैल्यू ई से ज़्यादा होगी तो एल एन एक्स की वैल्यू वन से बढ़ जाएगी, वन से बढ़ जाएगी तो one minus l n x negative आएगा, ठीक है। तो it means पहले स्लोप पॉजिटिव है, मीन्स फंक्शन इंक्रीज कर रहा है, फिर ई पे आके स्लोप जीरो होगी, बाद में स्लोप नेगेटिव है तो डिक्रीज कर रहा है, तो ई पे मैक्सिमा आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है function f x is equal to two x minus x square plus three has maximum value at x is equal to one and minima at x is equal to five, maxima at one, minima at x is equal to minus five, only maxima at x is equal to one, only minima x, x is equal to minus one, ठीक है। तो f x, f dash x करेंगे तो two minus two x equal to zero, तो यहाँ से x की वैल्यू आ गई वन, तो स्टेशनरी पॉइंट एक ही है, ठीक है। तो इसका डबल डैश करूँगा तो ये आ जाएगा माइनस टू, जो कि है less than zero, it means one पे क्या है, मैक्सिमा, ठीक है। और इसका अगर ग्राफ भी देखोगे, एफ एक्स किसके इक्वल है, two x minus x square plus three, ठीक है। माइनस बाहर निकालो इसका, x square minus two x minus three minus x square minus two x plus one minus one, तो ये आ जाएगा, तो बनेगा माइनस, ये बनेगा एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर माइनस फोर, तो ये बनेगा four minus x minus one का स्क्वायर, ठीक है। तो it means जब आ, इसकी मैक्सिमम वैल्यू, ये मैक्सिमम तभी होगा जब ये मिनिमम होगा, ठीक है। तो जब ये मिनिमम हो रहा है जीरो, जब ये जीरो होगा यानी कि x is equal to one होगा, तब इसकी मैक्सिमम वैल्यू फोर आएगी, नहीं तो बाकी वैल्यूज के लिए बढ़ता जाएगा तो फोर माइनस समथिंग, तो ये डिक्रीज होता जाएगा, ठीक है। तो अगर ये y है और ये बनेगा y minus four equal to minus x minus one का स्क्वायर। तो इसका जो ग्राफ बनेगा पैराबोला बनेगा, y is equal to x square जो बनता है इस तरीके से, माइनस वाला बनेगा इस तरीके से, बट इसका जो सेंटर होगा वन कॉमा फोर होगा, ये वाला। तो बेसिकली इस तरीके पैराबोला बनेगा। और जब x is equal to zero है तो यहाँ पे ये वैल्यू आएगी three, x is equal to zero पे, सॉरी मैक्सिमम वैल्यू है four, x is equal to zero पे इसकी वैल्यू थ्री है, और ये ज़ीरो कब हो रहा है वो पॉइंट हम इसे निकाल सकते हैं। ये बनेंगे मेरे हिसाब से, आ, यहाँ से मैं निकालूँ अगर, माइनस थ्री माइनस करके टू आए तो minus x minus three x plus one, ठीक है, थ्री और माइनस वन, थ्री तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, छः तीन नौ, हाँ ठीक है। तो ये पॉइंट बेसिकली आ जाएगा थ्री कोमा ज़ीरो, ये आना चाहिए माइनस वन कोमा ज़ीरो, ठीक है। तो माइनस वन के लिए माइनस टू हो गया, minus two minus one minus three plus three zero, ठीक है। तो इस तरीके से मैक्सिमम वैल्यू आ गई यहाँ पे x is equal to one पे, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the maximum value of f x is equal to x cube minus nine x square plus twenty four x plus five in the interval one comma six is. तो सबसे पहले स्टेशनरी पॉइंट निकाल लेते हैं, एफ डैश एक्स, ये आएगा three x square minus eighteen x plus twenty four is equal to zero. Three अगर कॉमन निकालूंगा तो x square minus six x plus eight is equal to zero, इसके फैक्टर बनेंगे फोर और two, x minus four x minus two equal to zero, x is equal to two comma four, ठीक है। तो दो स्टेशनरी पॉइंट आ गए और दोनों रेंज में ही है, तो इन दोनों वैल्यूज पे और बाउंड्री पे चेक करेंगे फंक्शन की वैल्यू। तो एफ वन, वन पे one minus nine plus twenty four plus five, तो twenty four plus five twenty nine plus one thirty minus nine twenty one, और फिर टू पे चेक कर लेते हैं तो एट माइनस दो दूनी चार, नौ चौके छत्तीस, फोर्टी एट और five, forty eight minus thirty six आ जाएगा twelve, twelve plus eight twenty plus five twenty five. अब वैल्यू फोर पे सिक्सटी फोर माइनस चौबीस चौबीस सोलह, सोलह ना आया एक सौ चौवालीस प्लस नाइन्टी सिक्स प्लस फाइव, ठीक है। तो minus eighty minus eighty sixteen plus five twenty one six, दो सौ सोलह माइनस छः छत्तीस, छत्तीस इंटू नौ, नौ छः चौरंजा, नौ तीन सत्ताईस, थ्री ट्वेंटी, थ्री ट्वेंटी, छः तीन अठारह, अच्छा अठारह का स्क्वायर प्लस छः पच्चीस का डेढ़ सौ, यहाँ जाएगा one forty four five is equal to zero. तो बेसिकली ये बनेगा दो सौ सोलह और एक सौ चालीस, ये बनेगा तीन सौ साठ, तीन सौ साठ, तीन सौ पैंसठ, थ्री सिक्सटी फाइव, तो वन और फोर, फोर्टी वन। ठीक है, तो मैक्सिमम वैल्यू जो आ गई फोर्टी वन आई। ठीक है, इस केस में एक और चीज़ देख सकते हो कि जैसे हमारे पास स्टेशनरी पॉइंट जो है वो टू और फोर आया, ठीक है, टू से कम पे जो हमारा एफ डैश एक्स है वो पॉजिटिव आएगी वैल्यू स्लोप की, ठीक है, और टू और फोर के बीच ऊपर नेगेटिव आएगी और इस पर पॉजिटिव आएगी। ठीक है, तो मैक्सिमम मिनिमम वैसे और डबल डिफरेंशिएशन चेक कर सकते हो, वैसे इसमें जरूरत नहीं है, वैल्यू पुट करके हो जाएगा। टू पे मैक्सिमा, फोर पे मिनिमा, फिर इस तरीके से। ठीक है, तो अगर देखा जाए टू पे मैक्सिमा आ रहा है तो फोर पे मिनिमा है, तो फोर वाली वैल्यू मुझे चेक करने की जरूरत नहीं थी ना, मुझे टू से इधर जो वन वैल्यू चेक करने की जरूरत है, क्योंकि मुझे पता है इधर से तो वैल्यू बढ़ती हुई जा रही है, टू पे बढ़ रही है, फिर फिर कम हो रही है, मतलब मुझे वन और फोर पे चेक करने की जरूरत नहीं है। तो मुझे टू पे और बस सिक्स पे चेक करनी थी कि क्या सिक्स पे यहीं पे रह जाती है वैल्यू या फिर और बढ़ जाती है ना, तो इस इसके हिसाब से तो बढ़ी गई है काफ़ी। ठीक है, तो यहाँ पे वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी फाइव है, बट यहाँ पे फोर्टी वन हो गई है। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, at x is equal to zero function f x is equal to x cube plus one has maxima minima singularity point of inflection. ठीक है, सबसे पहले डबल डेरिवेटिव टेस्ट देख लेते हैं। Three x square equal to zero, तो x is equal to zero ये पॉइंट आ गया। एफ डबल डैश एक्स ये करेंगे सिक्स एक्स, अब ये भी जीरो आ गया। ठीक है, अब इस पे मतलब टेस्ट फेल है ये, अब हमें नहीं पता इस पे मैक्सिमा होगा मिनिमा होगा या फिर पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन कि ना मैक्सिमा है ना मिनिमा है। तो ये हम चेक करेंगे, एफ ट्रिपल डैश एक्स करेंगे तो ये सिक्स आ गया, तो इट मीन्स नॉट जीरो, तो इट मीन्स ये क्या आएगा, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। ठीक है, अब ये चीज़ ऐसे भी देख सकते हो, देखो हमारा पॉइंट जीरो था ना, अब जीरो पे एफ डैश एक्स का साइन देखो, एफ डैश एक्स क्या है मेरा, थ्री एक्स स्क्वायर। अब जीरो से पहले भी ये पॉजिटिव है, जीरो पे इसकी स्लोप नेगेटिव है, सॉरी जीरो होगी, जीरो के बाद ही पॉजिटिव है। इट मीन्स ये तो हमेशा इंक्रीजिंग फंक्शन ही है, ऐसा नहीं कि पहले इंक्रीज हुआ फिर डिक्रीज हो गया तक मैक्सिमा आया, ऐसा नहीं कि पहले डिक्रीज हुआ फिर स्लोप इंक्रीज हुई मिनिमा आया, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो ये आएगा पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। और प्लस एक्स क्यूब है, ठीक है, एक्स क्यूब का ग्राफ हमें पता है कि इस तरीके से होता है, ऐसा होता है कुछ, ठीक है, ये है एक्स क्यूब का, एक्स क्यूब प्लस वन कर दूंगा मतलब ये वन ऊपर उठ गया, ये बन गया मेरा एक्स क्यूब प्लस वन का ग्राफ, मतलब यहाँ पे वन है। तो जो इस पॉइंट पे है ना, इस पॉइंट पे स्लोप जीरो है, तो जैसे जैसे हम एकदम बढ़ रहे हैं स्लोप हमारी पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, यहाँ जाके स्टेशनरी पॉइंट आ गया, मतलब स्लोप हमारी जीरो आ गई। तो इस पॉइंट पे ना हम बढ़ रहे हैं ना कम हो रहे हैं, बट इसके जस्ट बाद फिर हम स्लोप पॉजिटिव होना स्टार्ट होगी, ठीक है। तो यहाँ पे ना मैक्सिमा है ना मिनिमा है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है। सिमिलरली अगर सपोज करो x की पावर फोर होता, ठीक है, x की पावर फोर होता तब वहां पे मिनिमा आता, ठीक है, तो वो चेक कर सकते हो। जैसे f x is equal to x की पावर फोर प्लस वन, तो एफ डैश एक्स क्या आता, four x cube equal to zero, point तो हमारा x is equal to zero ही आता, ठीक है। अब हम क्या करते, एफ डबल डैश एक्स, वो आता ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, तो ये भी जीरो हो जाता जीरो जीरो पे। तो हम ट्रिपल, मतलब टेस्ट फेल हो गया, ट्रिपल डेरिवेटिव करते तो वो आ गया ट्वेंटी फोर एक्स, ठीक है। अब ये भी जीरो आ गया, ठीक है। अगर ये जीरो आ गया it means यहाँ पे आ, हम ये नहीं कह सकते पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है। अब हम दोबारा करेंगे चार बार, ये आ गया ट्वेंटी फोर, ये नॉट इक्वल टू जीरो आया। तो it means क्या है, जब इवन डेरिवेटिव जीरो आए कोई, ठीक है, इवन टाइम्स ऑफ डेरिवेटिव, और उसका नेक्स्ट और डेरिवेटिव नॉन जीरो आ जाए तब आएगा पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, ठीक है। अब इसमें पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन नहीं है क्योंकि इसका जब आप ग्राफ बनाओगे x की पावर फोर का बनता है इस तरीके से पैरा आ, ऐसे, ठीक है, और प्लस वन है तो मतलब इस तरीके से, तो यहाँ पे मिनिमा आएगा। वही चीज़ हम इस तरीके से भी चेक कर सकते हैं स्लोप से, स्लोप के साइन से, ठीक है। स्लोप क्या है इसकी, ये वाली है, ठीक है। तो जब x नेगेटिव है क्या इसकी स्लोप नेगेटिव है, और जब x पॉजिटिव है तो क्या इसकी स्लोप पॉजिटिव है, ठीक है। जीरो पे स्लोप जीरो, it means पहले जीरो से पहले ये नेगेटिव स्लोप थी, डिक्रीजिंग फंक्शन था, जीरो पे स्लोप जीरो है फिर इंक्रीजिंग हो गया, it means slope negative से पॉजिटिव चेंज हुई है, तो it means यहाँ पे मिनिमम आएगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस में ध्यान रखना, यहाँ पे सेकंड डेरिवेटिव ही जीरो हो रहा है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन आ जाएगा डी, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। यहाँ पे पावर फोर होती तो आता मिनिमम वैल्यू, ठीक है। तो इसी के साथ इस वीडियो के पांच क्वेश्चन हमारे खत्म हो चुके हैं। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, नहीं तो Telegram पर पूछ लेना। और वीडियो सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.